फ्रेंड्स, आज मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ सुपर टेस्टी पालक के पराठे, जो कि हेल्दी भी हैं। इसे आप बच्चों को लंच या टिफ़िन में दे सकते हैं। जो बच्चे पालक खाना पसंद नहीं करते हैं, वो इस पराठे को बहुत ही शौक से खाएँगे, क्योंकि ये बहुत ही टेस्टी होती हैं। तो चलिए इस पराठे को बनाना शुरू करते हैं। तो इस पराठे को बनाने के लिए हम यहाँ पर ढाई सौ ग्राम पालक के पत्ते ले लिए हैं। इसका जो डंठल है, उसे मैंने निकाल दिया है और इसे मैंने दो तीन पानी अच्छे से धो लिया है। और यहाँ पर देखिए, पहले ही मैंने पानी गर्म होने के लिए रख दिया था। पानी में यहाँ पर अच्छे से बॉयल आ गया है। अब सारे पालक के पत्ते को इसमें हम डाल देंगे और इसे हम दो से तीन मिनट तक बॉयल कर लेंगे, ताकि ये हल्का सा सॉफ्ट हो जाए और इसका जो कच्चापन है वो खत्म हो जाए। और यहाँ पर देखिए, दो मिनट हो चुका है। अब गैस का फ्लेम बंद कर देंगे और इसे हम निकाल लेंगे। अब इसके ऊपर हम ठंडा पानी डाल देंगे ताकि ये जल्दी से ठंडा भी हो सके और इसका जो कलर है वो भी बरकरार रहे और इसका पानी हम अच्छे से निकलने देंगे। अब यहाँ पर लेंगे एक मिक्सर जार और ये जो पालक है ये अच्छे से ठंडा हो गया है। अब इसमें हम डाल देंगे। साथ ही में डालेंगे चार से पाँच लहसुन के कलियाँ, आधा इंच अदरक के टुकड़े और इसे हम बिना पानी का ही पीस लेंगे। तो इसे हमें बारीक पीसना है। आप चाहे तो इसमें दो हरी मिर्च भी डाल सकते हैं, लेकिन जो हम स्टफिंग बनाएँगे उसमें भी हरी मिर्च रहेगा, इसलिए मैं यहाँ पर हरी मिर्च नहीं डाल रही हूँ। और यहाँ पर देखिए इसे मैंने बारीक पीस लिया है। अब इसे एक बाउल में ट्रांसफ़र कर लेंगे। अब इसमें हम डालेंगे आधा छोटा चम्मच नमक या फिर अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग। और यहाँ पर मैं ले रही हूँ एक कप गेहूँ का आटा। तो इसमें हम थोड़ा थोड़ा करके आटा डालेंगे और इसी से आटा गूंद के तैयार कर लेंगे। तो यहाँ पर ज़्यादा पानी का इस्तेमाल नहीं करना है, अगर ज़रूरत पड़े तो एक दो चम्मच पानी डाल सकते हैं। तो लीजिए इसे मैंने अच्छे से गूंद लिया है। अब हम क्या करेंगे ना, इसके ऊपर हम एक छोटा चम्मच तेल डालेंगे ताकि जो पराठे है एकदम खस्ता बने। तो ऊपर से हमें तेल डालना है और तेल डाल के इसे एक बार और मसलते हुए अच्छे से चिकना कर लेना है। तो इसे मैंने अच्छे से गूंद लिया है। अभी इसे हम 10 मिनट के लिए साइड रख देंगे। तब तक इसके लिए हम स्टफिंग तैयार कर लेते हैं। तो स्टफिंग बनाने के लिए हम यहाँ पर तीन मीडियम साइज़ के आलू को बॉयल करके मैश कर लिए हैं। अब इसमें हम कुछ मसाले ऐड करेंगे। तो सबसे पहले इसमें हम डालेंगे दो बारीक कटी हुई हरी मिर्च। मिर्च आप थोड़ा सा कम या ज़्यादा कर सकते हैं। साथ ही में डालेंगे आधा छोटा चम्मच भुना कूटा धनिया पाउडर, आधा छोटा चम्मच भुना हुआ जीरा पाउडर डालेंगे और एक चौथाई छोटी चम्मच इसमें हम गरम मसाला पाउडर डालेंगे। और साथ ही में डाल देंगे कलर के लिए थोड़ा सा हल्दी पाउडर। अब इसमें हम टेस्ट को अकॉर्डिंग नमक डालेंगे। अब इसमें हम डालेंगे खूब सारा बारीक कटी हुई हरा धनिया। यहाँ पर मसाले आप अपने पसंद से थोड़ा सा कम या ज़्यादा कर सकते हैं। और साथ ही में डाल देंगे एक चौथाई छोटी चम्मच आमचूर पाउडर। अब इसे हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो लीजिए आलू का एकदम चटपटा सा स्टफिंग बन के तैयार हो गया है। और यहाँ पर देखिए आटा को रखे हुए दस मिनट हो गया है। आटा काफ़ी अच्छे से सेट हो गया है। अब हमें जिस साइज़ का paratha बनाना है उस साइज़ का इसमें से हम पेड़े बना लेंगे। तो इस तरह से हम इक्वल साइज़ का चार पेड़े बना लेंगे। यह paratha बहुत ही टेस्टी बनती है। इस पराठे को एक बार मेरे तरीके से ज़रूर बनाइएगा, यकीन मानिए यह paratha आपको बहुत पसंद आएगी। और यहाँ पर चारों पेड़े हमने बना लिए हैं। अब इस तरह से एक पेड़े लेंगे और इसके ऊपर थोड़ा सा सूखा आटा लगा लेंगे और इसे हम जिस तरह से हम रोटी बेलते हैं ना, बस उसी तरह से इसे हमें बेल लेना है। तो यहाँ पर देखिए इस तरह से मैंने एक बड़ी सी रोटी बेल के तैयार कर ली है। अब इसके ऊपर हम ये स्टफिंग रखेंगे। तो जितना आपको यहाँ पर स्टफिंग रखना है उतना आप इसके ऊपर स्टफिंग रख सकते हैं।
ये जो paratha है ना, कोई भी बना सकता है, जो बिगनर्स है वो भी इसे आसानी से बना सकते हैं। अब स्टफिंग को हम इस तरह से सेट कर लेंगे, ये देखें। अब इसे एक साइड से पकड़ेंगे और इसे हम इस तरह से फोल्ड कर लेंगे और इसके ऊपर हम थोड़ा सा पानी लगा लेंगे और वापस हम दूसरे साइड से भी इसी तरह से फोल्ड कर लेंगे। ये देखें इस तरह से। तो ये त्रिकोण शेप में paratha बनके तैयार हो जाता है। अब इसके साइड में भी हम हल्का हल्का पानी लगा लेंगे और वापस इसे हम इस तरह से फोल्ड कर लेंगे। और यहाँ पर आप देख सकते हैं कितने अच्छे से ये त्रिकोण शेप में paratha बन गया है। अब इसके ऊपर हम इस तरह से हल्का हल्का टैप करेंगे ताकि इसमें जो एयर होगा वो निकल जाए। अब इसे हम हल्के हाथों से दोनों साइड चेंज करते हुए इसे हम बेल लेंगे। इस पराठे को बनाना बहुत ही आसान है और ये paratha देखने में भी बहुत ही प्यारा लगता है। और यहाँ पर आप देख सकते हैं एक पराठे मैंने बेल के तैयार कर लिया है और इसी तरह से बाकी का भी paratha हम बेल के तैयार कर लेंगे। अब पराठे सेकने के लिए तवा को मैंने गर्म कर लिया है। अब इस तरह से इसके ऊपर हम पराठे डाल देंगे और पराठे डालने के कुछ ही सेकंड के बाद इसका हम दूसरा साइड चेंज कर देंगे। अब जिस साइड paratha सीख गया है अब इसके ऊपर हम तेल लगाएंगे। आप इसके जगह घी या बटर भी लगा सकते हैं। और तेल लगाने के बाद इसका हम दूसरा साइड चेंज कर देंगे और दूसरे साइड भी हम इसी तरह से तेल लगा लेंगे और दोनों साइड इसका चेंज करते हुए इसे हम अच्छे से सेक लेंगे। ये paratha खाने में बहुत ही टेस्टी लगती है और ये टेस्ट के साथ साथ हेल्दी भी है। ये paratha बड़े और बच्चे दोनों को पसंद आएगी और जो लोग पालक खाना पसंद नहीं करते हैं वो इस पराठे को तो मांग मांग के खाएंगे क्योंकि ये बहुत ही टेस्टी होती है। और यहाँ पर देखिए इस पराठे को मैंने अच्छे से सेक लिया है। अब इसे हम निकाल लेंगे और इसी तरीके से बाकी का भी paratha सेक के तैयार कर लेंगे। तो लीजिए बहुत ही टेस्टी एंड healthy palak ke parathe बनके तैयार है। उम्मीद है कि आज की आपको पालक के पराठे की रेसिपी पसंद आई होगी। एक मैं आपको तोड़ के दिखाती हूँ। आप देख सकते हैं इसके जो स्टफिंग है एकदम अंदर तक गया है और ये खाने में बहुत ही टेस्टी है। तो इस पराठे की रेसिपी को एक बार मेरे तरीके से ज़रूर बनाएं, यकीन मानिए ये आपको बहुत पसंद आएगी। तो उम्मीद करती हूँ कि आज की रेसिपी आपको पसंद आई होगी। रेसिपी पसंद है तो वीडियो को लाइक शेयर करें। अगर हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। अगर आप इसे फेसबुक पर देख रहे हैं तो मेरे फेसबुक पेज को भी फॉलो करें। तो मिलते हैं एक और नई रेसिपी के साथ, तब तक अपना और अपना फैमिली का ख्याल रखें, दुआओं में याद रखें। Thanks for watching.